आप ये देख सकते हो, ये है headlight और इसी headlight को हम motorcycle पे लगाएंगे और ये मेन मोटरसाइकिल्स के लिए बना है। आप बॉक्स में भी देख सकते हो, बड़े-बड़े अक्षरों पे लिखा है एलईडी motorcycle हेडलैम्प और साइड में इसके कुछ वेरिफिकेशन लिखे हुए हैं। इसके 9 से 18 वोल्ट पे काम करता है, 35 वाट का है। लो बीम पे इसका 1750 लुमिनस है और हाई बीम पे इसका 3500 लुमिनस है। और ये वाइट लाइट आपको लगाने का शौक़ है तो ये बहुत अच्छा headlight है, सस्ता। मेनली अपन को वाइज़र खोलना पड़ेगा कोई भी गाड़ी में। और क्या होता है कि आपको AC to DC convert करना रहता है। अगर आपका वारंटी ख़त्म हो गया हो गाड़ी का तो आप वायर को कट कर सकते हैं, वरना आप वायर को कट ना करिए और किसी दुकानदार या तो जो नॉलेज वाला है उसके पास जाइए। अपन वायर कट करेंगे कौन सा, जिसमें रेगुलेटर जो इंजन से जो करंट आता है एसी वाला, उसको हम कट करेंगे। और मेनली गाड़ी पे क्या होता है कि येलो वायर होता है और ये अपन हर गाड़ियों पे, ज़्यादातर गाड़ियों पे येलो वायर ही होता है। जो रेगुलेटर से इंजन से जो करंट आता है उसको कन्वर्ट करने के लिए अपन को पहले वायर ढूंढना पड़ेगा कि कौन सा वायर है। और ज़्यादातर गाड़ियों में येलो वायर होता है और ये हम इस वायर को कट करेंगे। फटाफट हम येलो वायर को काट लेते हैं। और मेनली अब अगर आप आपके गाड़ी का वारंटी ख़त्म हो गया हो तो आप वायर कटिंग फटिंग कीजिए, वरना आप बहुत से जुगाड़ हैं आजकल। और देख सकते हो येलो वायर कट गया है। और इसके बाद क्या करना है अपन को, इसको Ac to dc जो है तो आपको मैं कंपलसरी बोलूँगा कि आप स्विच लगाइए headlight पे। और इस गाड़ी पे हम स्विच नहीं लगा रहे हैं क्योंकि हमको ज़्यादा बजट नहीं था भैया के पास और ये सस्ता headlight है इसीलिए। फिर उसके बाद क्या करना पड़ेगा आपको, एक सर्किट है दिखेगी जिसमें रेड और रेड एंड ब्लैक रहेगा। तो क्या करना रहता है कि अपन को AC to DC convert करने के लिए इग्निशन ऑन करने में जहाँ 12 वोल्ट की करंट आती हो उस के अंदर हमको एक वायर डाल के इसमें येलो वायर में अटैच कर देना है और जो लास्ट एंड वाला पॉइंट है येलो वायर का उसको छोड़ देना है। आप जहाँ भी आप अगर येलो वायर जोड़ दीजिए, ये क्या हो गया, Ac to DC convert हो गया, मतलब जो इंजन से कट आउट हो गया। अब जितने भी पावर मिलेंगे इस headlight को ये डायरेक्ट बैटरी से मिलेगा। आप देख सकते हो ये बैटरी, ये headlight वर्किंग कंडीशन पे आ गया है। अपर डिपर दे, हाँ ये देख सकते हो आप, अपर डिपर भी इसका चालू हो गया है और कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप जो है तो आप, मैं तो कंपलसरी बोलूँगा ही आपको स्विच लगाइए, क्योंकि white headlight और ये 35 वाट का है और कहीं भी अगर आप दिक्कत हो तो काट पीट किए हो तो आप प्लीज़ उसमें टेपिंग कर लीजिए, क्योंकि टेपिंग बहुत ज़रूरी है। अगर आपको शॉर्ट सर्किट हुआ तो बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। तो हम अगर पहले सबसे पहले टेपिंग कर लेते हैं फटाफट, फिर उसके बाद बस अपना headlight तो वर्किंग कंडीशन पे आ गया है। मेन इसमें खेल था Ac to DC convert करना और वो सबसे आसान काम है। जो सबसे भारी वाला कपलर रहेगा उसी में आपको वायर मिल जाएगा। अधिकतम गाड़ी में येलो वायर ही होता है और ये देख सकते हो headlight, इसको भी लगाना बहुत आसान है। ये क्लिप है इसमें और ये स्टॉक क्लिप था, इसी में फंस जाएगा। अपन को जो बॉक्स के अंदर उसके साथ ही मिला हुआ था क्लिप और होल्डर, उसको लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके पीछे का रबड़ आपको हटाना पड़ेगा क्योंकि इसके पीछे फ़ैन है और वो अगर सट गया रबड़ पे तो उसको ठंडा करने के लिए बहुत आवश्यकता है। चलिए ये भी लग गया अपना headlight. और अगर आपको ये headlight लेना हो, और ये सस्ता headlight है, बहुत अच्छे रेट पे मिल जाता है। ऑनलाइन ये कुछ सिक्स हंड्रेड का पड़ेगा और ऑफलाइन आप देख सकते हो चार सौ अस्सी रुपये ख़रीद आएगी आपको। और देख सकते हो इसके बॉक्स में कुछ पीछे का होल्डर और स्प्रिंग दिया हुआ था, जो आप अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको भी इस्तेमाल कर सकते हो। बाकी अपन को ज़रूरत नहीं पड़ा, उसी पे स्टॉक वाले क्लिप में ही ये एडजस्ट हो गया। तो इसको फटाफट फिट कर देते हैं। फिट करने के बाद, और ये कागज़ भी जा, कोई ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, इसमें भी तरीका है कि किसको कैसे लगाएं और क्या सर्किट है, तो इसको कोई आजकल पढ़ता भी नहीं है। चलिए हटाते हैं। मैं आपको बता दूं कि अगर आपको लेना है तो आप ऑनलाइन ले सकते हो, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। और मेरे स्क्रीन पे भी आप देख सकते हो ये फ़्लिपकार्ट में कुछ सिक्स हंड्रेड का है। यही headlight है जो मैं लगा रहा हूँ। और बेहतर रहेगा कि आप ऑफलाइन ट्राई कीजिए, क्योंकि ऑफलाइन आपको ये फोर हंड्रेड एट्टी रुपीज़ में मात्र पड़ जाएगा। अपर डिपर दोनों काम कर रहा है। ये फटाफट अपना लग गया है, बस अपना वाइज़र चढ़ाना बचा, बचा है, उसके बाद ये रेडी हो जाएगा। अगर आपको आपके गाड़ी डब्ल्यू एच ओ है, मतलब ऑटोमेटिक headlight ऑन सिस्टम, तो आप अगर white headlight लगाते हैं एलईडी वो भी विथ फ़ैन वाला, तो आपको मैं कंपलसरी बोलूँगा कि आप प्लीज़ और प्लीज़ स्विच लगा लीजिए। क्योंकि इस गाड़ी पे मैं हम लोग स्विच नहीं लगाए हैं, क्योंकि इस गाड़ी पे बजट नहीं बन रहा था, क्योंकि ये ऑफलाइन ही ख़रीदा हुआ headlight था और भैया के ऊपर बजट का थोड़ा मार था, इसलिए हम लोग स्विच नहीं लगाए हैं। बाकी हमने बोला है कि आप आएंगे तो हम आपको स्विच लगा देंगे। ऐसा होता है कि क्या ये headlight बहुत ज़्यादा गर्म होता है, और आप देख सकते हो नाइट व्यू इसका, और नाइट व्यू में ये तो बहुत अच्छा लगता है। आप देख सकते हो ये headlight, और ये यही वही गाड़ी है जो आपको मैं दिखा रहा था, जिस गाड़ी पे अपन दिन में लगाए थे। और चलिए इसको रोड में लेके चलते हैं, रोड में ज़्यादा अच्छे से पता चलेगा इस headlight का जलवा। और वाकई में बहुत तगड़ा headlight है, और इतने कम दाम पे इतना अच्छा headlight आपको नहीं मिल सकता। और इसके साथ एक दो साल की वारंटी आपको दी जाएगी कंपनी की तरफ से। बाकी ये चाइना का प्रोडक्ट है, बिका तो बिका, नहीं तो फिर ख़त्म। तो हम एक काम करते हैं, आपको दिखाने के लिए इस गाड़ी को ये ले चलते हैं। और ये हमारे भैया थे जो स्माइल कर रहे थे, यही लगवा रहे हैं अपनी गाड़ी पे। और ये देख, देख सकते हो हम रोड पे आ गए हैं, ज़्यादा दूर नहीं जाएंगे, यहीं पास दुकान के सामने हम हैं। और आप देख सकते हो इसका रोशनी इतना तगड़ा है, बिना अंधेरे, अभी तो अंधेरा भी नहीं है, सामने से गाड़ियाँ आ रही है। और इस गाड़ी का रोशनी आप देख सकते हो, इस headlight का बहुत दमदार headlight है ये।
Video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये headlight बहुत अच्छा है, आप ले सकते हैं ऑनलाइन, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे डला हुआ है, आप वहां से जाके भी ले सकते हैं। और मैं तो कोशिश करूँगा कि आप ऑफलाइन ही लीजिए, ऑफलाइन आपको अच्छे रेट पे मिल जाएगा ये headlight.
एक नंबर लाइट लगा यार, मानना पड़ेगा।
चलिए आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादातर शेयर कर दीजिए और जिन लोगों के पास शेयर कर दीजिए जो ये लगवाना चाहते हैं white light light.
ये गजब का लाइट है।
Thanks for watching, bye.